लोगों को यातायात नियमों के बारे में जागरुक करने के मकसद से हिमाचल पुलिस द्वारा इन दिनों विशेश अभियान चलाया गया है खुद पुलिस के बड़े अधिकारी सड़क पर उतर कर लोगों को जागरुक कर रही है सिर्मौर जिला मुख्याला नाहन में पुलिस कर्मियों द्वारा लोगों को यातायात नियमों के बारे में जागरुक किया जा रहा है साथ ही पुलिस द्वारा यातायात नियमों के अभेलना करने वाले लोगों के चलान काटे जा रही है पुलिस मुख्यालाई के निर्देशा अनुसार खुद पुलिस अधिक्षक सिर्मोर अजे कृशन शर्मा अभियान की मौनिटरिंग कर रही है शहर में पुलिस द्वारा खासकर नो पार्किंग जोन में वाहन खड़े करने वाले लोगों के खिलाफ कड़ी कारवाई की जा रही है जो अक्सर शहर में जाम की समस्या कारण बनते हैं पुलिस त्वारा चलाए गए इस अभियान की स्थानिय लोगों ने सराहना भी की है लोगों का कहना है कि सभी को पुलिस का सहोग करना चाहिए तबी शहर जाम जैसी समस्या से निप्टा जा सकता है साथ ही दुरगटनाओं से भी बचाव होगा पुलिस का अभियान है बहुत बढ़िया चल रहा है इससे जो नहां शहर के अंदर पार्किंग की समस्या है जैसे लोग कहीं पर भी अपना बहां पार्क कर देते हैं उससे यातारत में बहुत दिक्कत होती है जैसे कि किसी ने गाड़ी निकालनी हो आने जाने में बड़ी कट्वाइया सामने आती है और जो यह समय पर चलान कर रहा है जो गाड़िया जैसे यह लोग यह मास्क नहीं पहनते हैं और अपने हेलमेट नहीं लगाते हैं सीट बैल्ड नहीं लगाते हैं उनके उपर भी यह इसका असर पड़ेगा ग्यान है जो यह मेरे ख्याल से बहुत बड़ी है है यह लोगों को जागरूप होना चाहिए इससे जाम के सुमस्था से छुटकारा मिला एक तो लोगों को खुछ सोचना चाहिए कि सड़क पे गाड़ी ना खड़ी करके खुड़ा अपना पार्किंग में या कहीं ऐसी जगा खड़ी कर सकते हैं जहां पर लोगों को अस्विधा ना हो मेरे ख्याल से करना चाहिए लोगों को हमको सबको मिलके पूलिस का से हो करना चाहिए